आज में आज में राशी लगन के जात्कों के बारे में शनी ग्रह के आज में शनी ग्रह को करम का ग्रह भी माना जाता है यह हमारे कर्मों के अधार फल परदान करते हैं ऐसा माना जाता है कि शनी पिछले और वर्त मानके कर्मों को देखते हुए शुब या अशुब फल परदान करते हैं कहते हैं जिस पर शनी दे महरबान हो जाए उसे रंक से र शनी की शुबस्तिती जहां लाप परदान करती है दोस्तों वहीं अशुबस्तिती जीवन में दिक्कत परशानी और आर्तिक संक्तों का कारण भी बनती है। यही कारण है कि शनी देव को हर कोई शांत रखना चाहता है उन्हें परसन रखना चाहता है और उनकी किरपा पाना चाहता है। जो मूल्तकॉन राशी है दिशा में गती करता हुआ हमें परतीध होता है। यह गती उस ग्रह के शुब या शुब जो भी प्रभाब उनने तेजी लाती है यानि कि उस ग्रह के प्रभाब में हमें तेजी देखने को मिलती है। 12 जुलाई 2022 को शनी वक्री वस्ता में अपनी मूर्थकों राशी कुम से निकल कर आपने ही दूसरी राशी मक्र में प्रवेश करने जा रहे हैं और हिंदू पंचाम के उनसार 23 अक्तूबर 2022 को रवीबार सुबा नोवज के 37 मिनट पर शनी मक्र राशी में ही वक्री से मारगी वस्ता को प्रापत करेंगे यानि की शनी फिर से अपनी चाल सीधी कर लेंगे और 17 जन्वरी 2023 को मक्र राशी से निकल कर एक बढ़ फिर से कुम राशी में अपना गोचर शुरू करेंगे तो आई ये जानते हैं कि 12 जुलाई 2022 से 17 जन्वरी 2023 तक मक्र राशी लगन वालों के लिए शनी कैसे शुब या अशुब रूप से उन्हें प्रभावित कर सकते हैं लेकिन इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पले एक बर फिर आप सब दोस्तों से मित्रों से कहना चाहूंबर खास कर उन दोस्तों से जो पहली बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आएं और इस वीडियो को देख रहे हैं ज़िए आपने हमारा चैनल सब्क्राइब नहीं किया तो कर लेजिए नोटिक्रेशन बेल का बटन दबाना ना भूलिए जो भी वीडियो अपलोड करें यूट्यूब पर चाहिए वो वैदिक अस्टोलजी से रेक्टरो या फिर केपी या कस्पल इंटरलेंग त्यूरी से जो हम समय समय पर केस्टडी अपलोड करते रहते हैं आप दोस्तों के लिए आप उन्हें में इस मत करिएगा साथ में जदी आपकी भी कोई क्वैरी हो तो आप दियो वे इस वर्श अप नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं फीस दोस्तों एप्लिकेबल रहे लिए तो चली बात करते हैं मेश राशी लगन के जातकों के लिए शनी देव के राशी प्रवर्तन की जो की 12 जुलाई को अपनी मकर राशी में होने जारा उसका क्या से शुब या अशुब पर भाव इन पर पड़ सकता है मेश राशी लगने की जातकों की जिशनी 10 और 11 भाव के स्वाल बनते हैं ये आपके 10 भाव यानि की पेशे परतिस्टा के भाव में वक्री वस्ता में प्रवेश्ट करने जा रहे हैं 11 लाब भाव होता है, हमारे इच्छाओं का भाव होता है इस दुरान आप पूरुन रूप से अपने क्यारियर प्योर केंद्रित रहेंगे और अपने पैंडिंग कामों को पूरा करने का हर संबब प्रयास करते नजर आएगे हाला कि आपको अपने अठके हुए रुके हुए कामों को पूरा करने में कुछ उतार चड़ाब का सामना करना पड़ सकता है लेकिन आखर में चीजे आपके लिए बेहतर होती जाएंगी और आपके लिए ये गोचर शनी का जो है शुब फालदाई से दोगा 12 जुलाई 2022 से 17 जनवरी 2023 तक शनी जैसके हमेशा हम अपने वीडियो में कहता हूँ चाहे हमारा जनम चार्ट हो या फिर गोचर की बात करें ग्रजिस राशी में दोस्तों गोचर करता है उसमें पढ़ने वाले नक्षत्रों का परिनाम देने के लिए मजबूर होता है और यहां पर भी इस पूरे गोचर के दुरान शनी जो है मंगल के दिनिस्टा नक्षत्र की यात्रा करेंगे और मंगल मेश राशी लगने के जो जाता क्या उनके चार्ट में सेकिन भाव जो की धन भाव है नाइंथ जो की भागया भाव है उसके स्वामी बनते है नाइंथ भाव सबसे बलीतर कौन भाव होता दोस्तों और शनी टैंथ भाव में गोचर करेंगे मक्कर राशी में तो टैंथ भाव सबसे बली के इंदर होता है मतलब टैंथ भाव का स्वामी नाइंथ भाव के स्वामी के नक्षत्र पर गोचर करेगा और जब भी किसी चार्ट में 9 और 10 भाब के स्वामियों को आपस में कुछी भी तरह से कोई योग बनता हो या संबंध बनता हो तो ये एक राज योग की श्रेणी में आता है और मंगल इस पूरे गोचर के समय आपके चार्ट में मेश व्रिशव मिथुन राशी में गोचर करेंगे और ये राशी आपके सेकिंड थर्ड और फ्रॉर्ट में पड़ती है आर्थिक द्रिश्टी कौन से देखा जाए तो ये गोचर आपके लिए बेहद शुब रहने वाला दोस्तों यहाँ पर यदि देखा जाए आप अपने खर्चों को पूरा करते हुए अपने आर्थिक स्थिति को संदुलित बनाई रखने में काम यब रहेंगे क्योंकि 12 जुलाई से 10 अगस्त तक मंगल रहू के साथ आपके सेकिन भाब में रहेगा इसलिए घर के प्रवार में जो घर के सदस्य है या आपका जो प्रवार है बाचित करते हुए आपको अपने शब्दों का ख्यार रखना होगा नहीं तो प्रवार के सदस्य है दोस्तों आपसे नराज हो सकते हैं 10 अगस्त तर जिसका असर आपके घर में सुक शांती पर पड़ सकता है इस दुरान आप घर की मरम्मत कराने की प्लैनिंग बना सकते हैं या जो जातक अभी तक कोई प्रॉपटी खरीदने की प्लैनिंग बना रहे थे इस दुरान उनकी ये क्वैश पूरी हो सकती है इस समय लोहा इस पात या माइन्स और गैस के स्टॉक में लॉंग टरन इनवेस्टमेंट करना आपके लिए लाब दाय और लाब करी सिद्ध होगा दोस्तर अपने पेशिवर जीवन में आप कई अच्छे बदलाव लाने की दिशा में केंदरित होकर काम करते नजर आएंग के पूरे-पूरे योग बनेंगे या इस दुरान आपको अपनी नोकरी में बदलाव करने का भी अफसर प्रापत हो सकता है कुछ लोगों के लिए प्रमोशन के योग भी यहाँ पर बनते दिखाई दे रहे हैं वेपारी पेशा जातकों की बात करते तो इस समय आप अपने वेपार को बढ़ाने के दिखा में काम करते हुए कोई वेपारिक एग्रिमेंट कर सकते हैं जिसका भुष्या में आपको अर्थिकलाप होगा आप अपने सेवाओं योगताओं के जरिये समंधित मार्किट में अपनी पैठ बनाने में काम यब भी हासल करेंगे दोस्तों व हो सकता है आप उनके साथ किसी यात्रा पर भी जा सकते हैं इस समय आपको अपने पिता या पिता संवान किसी व्यक्ति से पूरा-पूरा सहयोग मिलेगा जो आपके लिए बेहतर सिद होगा कोलम लाकर देखा जाए शनी का मकर राशी में गोचर जो है मेश राशी लगन के जातकों के जीविल में बहुत बड़ा शुब आर्थिक बदलाव लेकर आएगा आर्थिक लाप के साथ साथ आपको सभी कामों में सवलता मिलेगी कह सकते हैं शनी के इस गोचर के दुरान आपको चो तरफा फाइदा होने वाला है दोस्तों तो यह ती जानकरी मेश राशी को लेकर तब तक लिए दोस्तों नमस्कार